नमस्कार तो जो मैं आज रेस्पी लेकर आएं बहुत ही बढ़िया है बच्चों को बहुत प्रसंद आती है इस तरह की सीजिए वह है पाइनपल जैम बहुत असान तरीके से बन जाएगा और मार्केट वाले से बहुत बढ़िया बनता है एकदम जो घर का होता है एकदम फ्र चल जाएगा अगर आप इसको फ्रिज में रखते हो तो कमसे हम चार से पांच मिनित अगराम से आप सकते हो चलते हैं बनाते हैं पाइनपल जैम आपको मेरे वीए पाइनपल जैम की रेस्पी पसंद आती है तो फ्रीज वीडियो को लाइक कमें शेर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब आने वाली नियु रेस्पी का नोटिक्षा हमसे को मिन सके तो सब्सक्राइब नाते हैं पाइनपल जैम एक छोटे से इप्रों के बाद यह मैंने छे पीस पैनपल के पीसिस लिए है और इसकी जो आख होती है अच्छी नहीं से मैं निकाल चुका हूँ थोड़ी है इस तो वह भी निकाल दाता हूँ है आपको दिखाने के लिए ही इस तरह ही जो होगी आप उसको जुरूर निकाल दीएगा ने तो वह गले में लगती है तो दिक्कत कर सकती है और सबकी बागी की निकल चुकी है तो इसको हम पहले चौप करेंगे यह लगबग मेरे पास है 300 ग्राम के क्रीव है मैं पैनपल लेकर आया था किसी चीज के लिए तो बागी यूज हो गया था मेरा तो इसको फोड़ी छोड़ी पीस करते है बागी इसको मैं इसको मिक्सिंग में डाल के इसको ब्लेंड कर ले हूंगा दर दरासा वैसे तो इतना सॉफ्ट है यह इसको हम वैसी ब्लंच कर लेंगे तो भी हमारा अच्छियां से त्यार हो जाएगा जो हम पाइनपल लेना चाहिए अच्छासा जैसा ये इसका येलो क्षिक कलर है इसी तरह का लेना चाहिए जैम के लिए कि भी में या है तो मैंने सको कर लिया एक वा एक बार में चिम जेंगे चाहिए पीशन लेता हूँ उसकन्दा काई तो मैं यसाी और लिए इसको एक बार मैं मिक्सिमेड की जार में डालके पीस लेता हूँ मैं पीस लिए है यह देखिए कि बढ़िया टेक्स्चर आया है इसी दरे का चाहिए चलते गेस की साइट और इसको त्यार करते हैं गयस पर रखी मैंने कड़ाई गयस ओन कर दिये जो हमने पीसा था अपना पैनेपल का जो पल्प है वो डाल दाते हैं इसमें लुगतार चलाते हूँ पकाएंगे इसको पहले और थोड़ा सा मैं डाल रहा हूँ इसमें पानी इसको पकाने के लिए जबातार चलाते हूँ इसको पकाएंगे लगतार चलातो हूँ मैंने इसको पकाया है दो तिन मिनिट इसका अप टक्च्चर दें सकतों कैसा हो गया पहले पेदें और उसके मैं एड़ कर रहा हूं आज एक अपसे थोड़ा सा कम चीनी एड़ कर रहा हूं आप अपने साब से मिठा देख सकते हो कि आप जैम कितना मिठा चाहिए तो जितना में पाइनपल था उसके अपसे यह आदा कप शुगर सही रहाएगा उसको अचीना से चलाते पे पक क्या अब स्थक्राइब सकते हो जाओ कि आप चाहिए तो इसमें तो यह तर इसमें केसर का चीनी थो चुछ भूती यह फो बहुत अच्छी आजएगी तोडीदेर में वह भी आट कर तो मैंसमें अट करते हैं कुछ के सब्सक्राइब के लिए मैंने इसमें एक बहुत अच्छा खुश्बू वैसी भी आगी हमारे पर जो पैनप्पल की बहुत अच्छी खुश्बू आई है आज मैंने हलकी कर दिये और इसको कवर करते के पकाएंगे कुछ देर तक चेक करते हैं लगों पांच में तक उसको मैंने पकाया धखके इसका अब ट्रेक्चर देखिए कि अब बढ़िया हो चुका है पुरा जैम वाला पासस पर इसके अंदर थोड़ा पानी आमें पानी सुखाना है और उसमें मैं एड़ कर रहा हूं पिंच पर मैंने स्वाल्ट लिया है बस अलका था टच आना चाहिए नमकीन का मिठायास के अंदर थोड़ा बैलंस करता है बस एक दो में इसका पानी सुखाते हैं और उसको फिर ठंडा करेंगे और इसको फिर एट एट कंटेनर में दाल के आप स्टोर करके दा सकते हो ग्रैडव घरा पर लगा के एंजॉई कीजिए बच्चोगा टिफिन बॉक्स में सेंविच मना के भेजिए पाइनपल सेंविच जैम सेंविच अगर आपके बाप मलाई है तो मलाई एक पीस पर मलाई लगाई है एक पीस पर जैम लगाई है और इसको ट्राई कीजिए बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है ऐसा लागा कि आ आप पैनेपल पेस्टी कहा रहेँ है वच्वन में से ही गड़ा करता था जैम आया करता था हम मलाई उतार लेता थे दो दुने से पीष पे लगाई और एक पीष पे जैम लगाते थे और खाते थे अगर जैम नहीं होता थाम मलाई को पर ही थोड़ा सा चीनी डाल की खाते थे वह बहुत टेस्टी लगता था लिजे देखते देखते हमारा जैम भी रेडी हो गया है गैस आफ करते हैं और इसको ठंडा होने देते हैं इससे हम ज्याधा गढ़ा कर देंगे तो जैम की जगाई यह फेश्ट पापर बन जाएगा पापर नी बनाना में अब दिखा देता हैं कैसे होना चाहिए इस तरह से ह है अभी गरम है थोरा थंडा होगा तो और सेट हो जाएगा तो इसको थंडा करते हैं फिर हम इसको ब्रैट पी लगाके दिखाएंगे आपको तो आएए डालते हैं हमारा जैम फुरा थंडा हो गया है एट जार के अंदर क्या बढ़िया टेक्स्चर आया है आए होप आपको मेरे बनाया हुआ पैनपल जैम की रैस्पी पसंद आई होएगी अगर पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक का में शेयर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलिएगा इसको हम लगाते हैं ब्रैट के उपर वो भी दिखातो हम आपको अब तोस्ट लिए थे इसको मैंने हलके से की क्यों लगा के तो यह पर सेक लिए है अक वाग टोस्टर है तो आप टोस्टर भी इसको कर सकते हो आब टेक्स्टर देखिए कितना बढ़िया है कोई यह नहीं कह सकता कि यह मार्केट का नहीं है बढ़िया टेक्स्टर एकदम बच्चे तो खुब लगा लगा के खाएंगे और सर्फ करते हैं इसको चाय के साथ फड़ा फट गर्मा गर्म टोस्ट और चाय कितना आदाम से स्प्लेट हो रहा है बिल्कूल मार्केट जासा बन क्या है फ्लेवर भी कोई कमें नहीं है फ्लेवर में सर्फ के लिए रेडी हो गए है हमारे जैम टोस्ट और चाय आपको मेरे बनावे जैम टोस्ट की रेस्ट भी पसंद आए हुए गया पसंद आए तो प्लीज फीडियो को लाइक शेर और कमेंच जूरू कीजेगा आपको मेरे बनाए हुआ पाइनपल जैम क्यासा लगा मिलते नहीं रेस्ट की साथ बाए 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 टेक्यर थैंक्स जाह बाए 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 बाएग बाए एग नहीं को लाए बाए बाए लाशों की एर फगा जीडिए लाए लॉ बाए लाए जाए वागाँ शेट अवाए लाए जगा बाएट।